How did Ahomz defeat the mighty Mughals? दोस्तों क्या कभी आपने सोचा है कि Mughal पूरे भारत पर कबजा करने के बावजूद कभी Assam को क्यों नहीं जीत पाए? जी हाँ, ये कहानी है उस Ahom Kingdom की जो 1615 से 1682 तक चला, जिसमें कभी Mughalों की जीत नहीं हुई. इस लेक्चर में हम जानेंगे कि कैसे Assam के Ahom Kingdom ने बार-बार मुखलों को हराया. आईए शुरुवात करते हैं Ahomz के बैक्ग्राउंड से. Who were Ahomz? 13th century में Ahom present day मेयनमार से ब्रह्मपुत्र वैली में आकर सेटल हुए. शुरुवात में Ahomz ने लोकल लोगों के साथ सेटल होने के बाद 16th century आते-आते सदिया Kingdom को हरा कर अपने एक Kingdom जिसे Ahom Kingdom कहा जाता है, इस्टैबलिश कर लिया. धीरे-धीरे उन्होंने South Assam के Demasa Empire और West Assam के बारो-भुयार Kingdom को हरा कर अपनी पावर को और बढ़ा लिया. लेकिन इसके साथ ही उन पर Turks और Afghan rulers की आकरमन होने लगे, जिसमें मुगल invasion सबसे prominent था. सबसे पहले हम मुगल और Ahomz के बीच conflict का कारण जानने की कोशिश करते हैं. Reasons for Conflict दोस्तों, वैसे तो इसके कई reasons थे, लेकिन इसका primary reason मुगल्स का aggressive imperialism था, जिसमें मुगल Ahomz Kingdom को हरा कर मुगल Empire का North East तक expansion करना चाहते थे. इसके अलावा मुगल्स political supremacy चाहते थे, यानि मुगल बादशाह की पसंद और नापसंद से assignment king बने और वहां king बादशाह के orders को follow करे. लेकिन Ahomz Kings ने ये conditions कभी accept नहीं की, जो conflict का एक बहुत बड़ा कारण बना. आईए अब हम बात करते हैं कब और कैसे मुगलों ने Ahomz पर attack किया. First attack by Mughals वैसे तो Ahomz और मुगलों के बीच skirmish 1613 से शुरू हो गई थी. लेकिन Assam पर First Organized Mughal Attack 1616 में मुगल forces ने किया था, जिसे Battle of Samdhara के नाम से जाना जाता है. रतन सिंग नाम के एक Unauthorized Mughal Trader का Ahomz किंग्डम में पता चला. Ahomz ने उसकी illegal धन संपत्ती को freeze कर लिया और उसे Assam से expel कर दिया. इससे मुगलों को युद्ध के लिए एक बहाना मिल गया. अबू बकर और भूसना के राजा सत्रजीत के नित्रित्व में मुगल आमी ने Assam की एक पुरानी कैपिटल बारनगर की ओर मार्च किया और उसे Occupy कर लिया. अचानक हुए इस हमले में छोटी सकमिश के बाद Ahom हार गए. मुगल फोर्सेज एडवान्स करती हुई इंपोर्टन्ट भराली संगम तक पहुच गई. लेकिन एक महीने की तयारी के बाद Ahom's ने मुगलों पर सर्प्राइज अटैक किया. समधारा के पास हुए इस अटैक में मुगल आर्मी को हैवी लॉस हुआ और वो वहां से रिट्रीट करने पर मजबूर हो गई. इस तरह मुगलों ने पहले असायम हमले में पूरी तरह मात खाई और उनकी सैन्य प्रतिष्ठा को भी significant damage हुआ. इसके बाद भी मुगलों के छोटे-छोटे हमले होते रहे, लेकिन अब हम बात करेंगे मुगलों के दूसरे बड़े अटैक की. Second Major Attack on Ahomes पहली हार से 20 साल तक शांत रहने के बाद, एक बार फिर से 1636 में मुगल सेना ने असायम के कामरूप पर अटैक करके युद्ध की शुरुवात की. इसमें शुरुवात में Ahomes की हार हुई और Ahome Kingdom को मुगल Empire में मिला लिया गया. लेकिन 1638 आते आते फिर से पासा पलट गया और एक बहतरीन तयारी के साथ Ahomes ने वापसी की. समधारा के पास एक बार फिर से भयंकर युद्ध हुआ. इसमें Ahome की नेवी चीफ की मौत हो गई, लेकिन Ahomes ने ब्रेवरी से एक बार फिर से मुगल आर्मी को असायम से बाहर खदेर दिया. इस युद्ध में दोनों ही पक्षों को भारी financial और human loss हुआ, जिसकी वजह से दोनों पक्ष peace treaty करने पर अग्री हुए. ये peace treaty February 1639 में मुगल कमांडर अलायार खान और Ahome जेनरल मौमाई तामुली बोर बरुआ के बीच हुई. इसे Treaty of Asuraar के नाम से जानते हैं. इस treaty के तहट मुगलों ने Ahome किंग की independence को accept किया. गुआहाटी से शुरू होने वाला Western Assam मुगलों के हाथों चला गया, लेकिन उन्हें बाकी बचे हुए Assam पर अपना किसी भी तरह का claim छोड़ना पड़ा. दोनों पक्षों में trade बिना किसी रुकावट के होने लगा. लेकिन दोनों ही पक्षों ने इस treaty को strictly follow नहीं किया और छोटी-छोटी सकमिशस चलती रही. आईए अब हम बाद करते हैं तीसरे बड़े conflict की. थर्ड मेजर अटैक उन Ahomes दोस्तों 1648 में गोहाटी के मुगल कमांडर ने Ahome के newly appointed king जैद्वज को बधाई संदेश भेजा. लेकिन जैद्वज ने बादशाह शाह जहां की बीमारी और मुगल Empire के War of Succession का फायदा उठा कर मुगलों को न केवल गोहाटी से खदेर दिया, बलकि माना सरिवर के पार तक उनका पीछा किया. उन्होंने मुगलों के ढाका के आसपास के क्षेत्र को भी तबाह और बर्बाद कर दिया. वापस जाते जाते वो कई मुगल soldiers को अपने साथ बंदी बनाकर असैम ले गए. लेकिन War of Succession जीतने के बाद और अंगजेब ने मीर जुमला को असैमपर अटैक करने और पूरवी भारत में मुगल प्रेस्टीज को फिर से स्थापित करने का आदेश दिया. मीर जुमला ने 1662 की शुरुआत में असैमपर अटैक कर दिया. उसने गुवाहाटी और मानस को बहुत आसानी से उक्यूपाई कर लिया. Strategically important पांडू और खजली शहर भी उसने आसानी से जीत लिये. दरसल मीर जुमला की ये easy success मुगल आर्मी की bravery की वजह से कम और असैम आर्मी में dissatisfaction के कारण ज्यादा थी. लेकिन जैसे ही मुगल आर्मी कालिया बोर तक पहुँची, असैम आर्मी को ये realize हो गया और फिर मीर जुमला को deadly resistance का सामना करना पड़ा. उन्होंने अपनी power को सिमलूगण और समधारा में concentrate किया. लेकिन मुगल आर्मी नंबर्स में असैम आर्मी से बहुत अधिक थी, इसलिए असैम आर्मी को वहां से भगना पड़ा. इस जीत के बाद मीर जुमला ने अहूम कैपिटल धरगन्व पर अटैक किया. और अहूम किंग जैद्वज को वहां से भगना पड़ा. उन्होंने इस्टन हिल्स में शरण ली. लेकिन बारिश का मौसम आने से मुगल आर्मी वहां सस्टेन नहीं कर पाई. भारी बारिश और रिवर्स में फलड की वजह से मुगलों की आर्मी बेस, ढाका और मीर जुमला की आर्मी के बीच कम्यूनिकेशन एकदम कट गया. यही समय था जब मौसम का फायदा उठाते हुए अहूम्ज ने मुगल आर्मी पर अटैक कर दिया. अहूम्ज ने बड़ी तेजी से एक बार फिर से इस्टन असैंप पर वापस अपना कबजा कर लिया. मुगल कैंप में एक सीरियस महमारी फैल गई, जिसमें कई मुगल सोल्जर्स बिना किसी हमले के मारे गए. लेकिन सेप्टेंबर तक बारिश खत्म होने से वापस मुगल आर्मी का ढाका बेस से कॉन्टैक्ट हो गया. मुगल आर्मी ने एक बार फिर अहूम्ज पर अटैक किया, और इस बार किंग जैध्वज को पीस ट्रीटी करने पर मजबूर कर दिया. 1663 में ट्रीटी ओफ घिलारी घाट साइन की गई, जिसमें अहूम्ज किंग जैध्वज को मीर जुमला ने तीन लाख रुपे वार कॉंपनसेशन और अपनी एकलौती बेटी को मुगल हैरम में देने के लिए मजबूर कर दिया. लेकिन इसी दौरान जैध्वज की मौथ हो गई. जैध्वज की मौथ के बाद क्या हुआ? आईए जानते हैं नेक्स्ट सेक्शन में. पहली इंस्टॉल्मेंट जैध्वज ने मुगलों को दे दी, लेकिन जैध्वज के सक्सेसर चक्रद्वज ने ट्रीटी में डिसाइड हुए कॉंपनसेशन को देने से इनकार कर दिया. 1665 में गोहाटी में मुगल फौजदार सयद फिरोज खान ने अहुम किंग को जब बचे हुए कॉंपनसेशन के लिए लेटर लिखा, तो किंग चक्रद्वज ने मुगल आर्मी को असैम से बाहर खदेडेने का आदेश दे दिया और एक बार फिर युद्ध की शुरुआत ह गई, ये चौथा बड़ा अटैक था, अचानक हुए इस अटैक से मुगल आर्मी समल नहीं पाई और सिर्फ दो महिने में रिट्रीट करना पड़ा, एक बार फिर से असैम अहुम्स के अंडर में आ गया, इस हार से नाराज औरंगजेब ने अहुम्स पर अंबेर के राम सि ने मसले को हमेशा के लिए खत्म करने के लिए अंबेर के राजा मिर्जा जैस सिंग के बेटे राम सिंग के नेतरित्व में एक बहुत बड़ी आर्मी भेजी, ये आर्मी संख्या में कितनी बड़ी थी, इसका अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं, कि इसमें 4000 मनसबदार पारी राम सिंग के 4000 सैनिक, 1500 औरंगजेव की ओर से दिये गए एडिशनल सैनिक, 18000 घोडे पर सवार सैनिक, 30,000 पैदल सैनिक, 2000 आर्चर सैनिक, 21 राजपूत ठाकरों की सैन्य टुकणियां और 40 वार्शिप्स शामिल थे, इसके अलावा कूच बेहार मुगलों की एक जागी टोटल संख्या अब लगभग 75,000 से 80,000 हो चुकी थी, इतनी बड़ी आर्मी के सामने कम संख्या की अहोम आर्मी टिक नहीं पा रही थी, तब अहोम्स के चीफ कमांडर लचित बोर फुकन ने फुल स्केल वार के बजाए गोरिला वारफेर की स्ट्राटजी बनाई, लचित आर्मी को ब्रह्मपुत्रा का वाटर वे चूज करने के लिए मजबूर कर दिया, लचित ये जानते थे कि मुगलों की नेवी बहुत वीक है और उसे पानी में युद्ध का एक्सपीरियंस भी नहीं है, और गोहाटी में दिवार के बाद इस्ट में जाने का एक मात्र रू राम सिंग को ये संदेश भिजवाया कि वो बहुत डरे हुए हैं और मुगलों से नेगोशियेट करना चाहते हैं, उन्होंने नेगोशियेशन में राम सिंग को उलज़ाय रखा ताकि उनकी तयारी और बहतर हो सके, और अंगजेब ने भी इससे निपटने के लिए मुनव कि तरफ मार्च करना शुरू कर दिया, लेकिन उन्हें अहोम्स के गुरिला अटैक का लगातार सामना करना पड़ा, जैसे ही मुगल सैनिक किसी हीली एरिया में एंटर करते थे, वहां बैठे अहोम आर्मी के सोल्जर्स उन पर हमला करके वापस हिल्स में चुप जाते थे, लगातार मुगल सैनिकों का हरैस्मेंट होता रहा और धीरे धीरे उनकी संख्या कम होने लगी, अंत में ठक हार कर राम सिंग ने मुगल आर्मी को सराई घाट के नैरो पात से गोहाटी में घुसने का आदेश दिया, और होम्स के लिए तो ये एक आइडियल कंडिशन थी, ब्रह्मपुत्र रिवर में मुगल आर्मी को तीन तरफ से घेर लिया गया, मुगल नेवी को तीन तरफ इताखुली हिल्स, कामाख्या हिल्स और अश्वकरांत हिल्स की तरफ से एक साथ हमले का सामना करना पड़ा, पानी में वीक होने और डेडली अहुम अटैक की वजह से मुगल आर्मी ज्यादा देर मुकाबला नहीं कर सकी, अयाश मुगल एड्मिरल मुनवर खान हुक्का पीते हुए मारा गया, उनके टॉप थ्री एड्मिरल्स के साथ ही चार हजार मुगल नेवी के सोल्जर्स भी मारे गये, बचे हुए मुगलों को मानस रिवर तक खदेर इस तरह अहूम्स की एक बहुत ही शांदार जीत हुई, लिकिन क्या आपको पता है कि इसके बाद भी मुगल चुप नहीं बैठे, आईए जानते हैं कि मुगलों ने किस प्रकार साजिश करके बिना युद्ध लड़े ही गोहाटी को एक बार फिर से कैसे अपने कंट्रोल म बंगाल में गोहाटी का कमांडर लालुक बार फुकन बना, बंगाल के मुगल सुबेदार मुहम्मद आजम खान ने उसे सराइगाट के बदले में चार लाख रुपे घूस ओफर की, साथी आजम ने असायम की गद्धी पर लालुक बार फुकन को बैठाने का भी प्रॉमि इन गहानी अभी बाकी है मेरे दोस्त। इसके बाद मुगलों और अहूम्स के बीच अंतिम युद्ध हुआ, जिसमें हारने के बाद फिर कभी मुगलों ने असायम की और देखने का दुस्साहस नहीं किया। आईए बात करते हैं बैटल ओव इताखुली की। बैटल ओव इताखुली 1681 में गदाधर सिंग अहूम किंग बने। उन्होंने मार्च 1682 से ही मुगलों को गौहाटी से खदेडने के लिए युद्ध की तैयारी शुरू कर दी। दिहिंगिया अलून बारबरुआ के नित्रित्व में जून और जुलाई महिने में गौहाटी पर तीन तरफ से हमला करने का प्लैन बनाया गया। गौहाटी पर ब्रह्मपुत्र नदी के नौर्थ बैंक, साउथ बैंक और नदी के पानी में नेवी से अटाक किया गया। लेकिन इस बार मुगल कोई खास रिजिस्टन्स नहीं दिखा पाए। उसके कई कारण थे, जैसे औरंग जेब का मराठों के साथ डेकन में एंगेज होना, गौहाटी के फौजदार मनसूर खान का बीमार होना, बेंगौल में मुगलों का इस्ट इंडिया कंपनी के साथ डिस्प्यूट। इन कारणों से ज्यादतर पोस्ट से मुगल बिना किसी रिजिस्टन्स के ही रिट्रीट कर गए। एक मात्र युद्ध इताखुली में लड़ा गया, जिसे बैटल आव इताखुली के नाम से जाना जाता है। मुगल जेनरल अली अकबर ने सरानिया फोट पर अटैक कर दिया, लेकिन इसमें उसे भारी नुकसान के बाद रिट्रीट करना पड़ा। 17 जुलाई 1682 को अहुम्ज ने इताखुली को घेर लिया। मुगल सैनिकों ने रिजिस्टन्स किया, लेकिन वो हार को टाल नहीं सके। 15 ओगस्ट 1682 को इस युद्ध का अंत मुगल जेनरल जैन्थ सिंग की हार और आत्म समरपन के साथ हुआ। मुगल फौचदार अकबर अली को रिट्रीट करके भागना पड़ा। इताकुली फॉल के साथ ही अहुम्ज ने मानस नदी तक अपना कब्जा कर लिया। इसके बाद मुगलों ने कभी असैम की तरफ कोई अटैक नहीं किया। अहुम्ज का ये किंग्डम 1826 तक चला जब फाइनली अहुम्ज को हरा कर बिटिश एम्पायर में मिला दिया गया। कंक्लूजन दोस्तों आज भी बैटल आफ सराइगाट को पूरे नौर्थ एस्ट में प्राउडली याद किया जाता है। असाम के लोक गीतों में इस बैटल का वरणन होता है। सराइगाट में असाम आमी की विजय और लचित बोर फुकन की वीरता को याद करने के लिए 24 नौवेंबर को पूरे असाम में लचित दिवस मनाया जाता है। 1999 से National Defense Academy NDA के Best Passing Out कडेट को लचित बोर फुकन गोल्ड मेडल से सम्मानित किया जाता है। तो दोस्तों ये था इंडियन हिस्ट्री का वो ग्लोरियस चैप्टर जो कहीं न कहीं में स्ट्रीम हिस्ट्री से छिप जाता है। अहोम्स की बहादुरी और साहस आज भी हमें इंस्पायर करते हैं और आने वाले कई जेनरेशन्स इस से प्रेरणा लेते रहेंगे। Thank you and God bless.